आज मैं आपको बत्वे के पराथे बनाने सिखाऊंगी यह हमारा शेनो पॉडियम्स एल्बम जिसको हम बत्वा कहते हैं यह हमारा वीट फ्लॉर है जिसको हम यहुंका आटा बोलते हैं यह हमारी ग्रीन चिली फोर स्पून यह हमारा कॉरियंडर पॉडर धनिया पॉडर पॉर स्पून यह हमारी क्युम्न सीट जिसको हम जी रा पॉडर बोलते हैं यह 3 पॉन यह हमारी अजवाइन जिसको हम बोलते हैं केरोम सीट यह है वन स्पून पॉडर यह है यह यळो चिली फलैक्स यह वन स्पून सौल्ट फोर स्पून स्वाध अनुसार अब हम क्या करेंगे इन चीजों को इसमें एड करेंगे मिक्स करेंगे अपने वीट फ्लावर में यहूं के आटे में करेंडर पाउडर जीरा पाउडर जीरा पाउडर अजवायन चाहिए यह चली फ्लैक्स इसारे मसाले इसमें एड करेंगे लाश्न बचेगा हमारा सॉल्ड इसको हम मिक्स कर लेंगे अब अपना लेंगे बत्वा सेमो पॉडियम एलवन इसको इसमें एड करेंगे आज हम क्या ठाने जा रहे हैं बत्वे के पराठे यह इसमें आइरन होता है जो हमारे शरी को बहुत फायदा देता है कि इसको हम मिक्स कर लेंगे अच्छी तना फिर इसको हम गुदेंगे जैसा कि आप देख रहे हैं इसको में अच्छी तना मिक्स कर रहे हूं आप लोग तो कि इसी से यह स्पैसी बनेगा या आपको डिपैंट करना है कि आप ग्रीन चिली कितनी रखते हैं या स्वाद अनुसान नमक कितना रखते हैं देखे फैंस मैंने यह आटा अब गूंद लिया है है अब मैं इसकी जो है लोल बनाऊंगी छोटी छोटी चोटी बेलना शुरू करूंगी अब अब यह बहुती हैल्दी प्राथे हैं और इसमें जैसे मैंने आपको पहले भी बताया था कि बथुए में आयरन की मात्रा बहुत होती हैं यह हमारी हैल्थ को बेनेफिट करते हैं उसके खाने से आपमोटे नहीं होंगे कि आपका वेट लगए में तो इसको मैं ओली 2000 में करूंगे वैसे आपको उपर डिपेंड है आप किस में खाना पसंद करते हैं मैं से मैं गी नहीं लिया कोगी गी में ही नुकसान करते हूं मैं गी उज़ नहीं करती हूं पराटो के लिए औलिव यूज़ करती हूं यह आपका पेट भी नहीं बढ़ने देगा और यह डाइजेस्टिव पराठा है तर्व गी लनकी शॉटे पराठे परह कोगाने की खते हो कि और यह रहें यह दो अख़ी्यक्रािब देए छोटे पराठे सम्ट तो आप में शेप के चोटा पराथी बना सकते हैं, देकि मैंने बड़ी लोई ली है, यह बड़ी साइज का बनेगा, कुछ लोग बड़ा साइज पसंद करते हैं, कुछ लोग छोटा साइज पसंद करते हैं पराथे का, यह सब आपको ओपर डिपेंड है, आप अलग-अलग आइंगल के पराथे भी बना सकते हैं, यह से बच्चे पसंद करते हैं, ट्राइंगल शेव में भी पसंद करते हैं, चोकोर शेव में भी पसंद करते हैं, पराथो को, तो मैं आपको बता दे हुए यह आप कैसे करें, अगर यह से बच्चे खाना पसंद करते हैं, इसकी हम तोड़ी मीडियम कर देंगे मीडियम के कम लॉफ लेंपे कर देंगे यह है अलिव इसमें अलिव लेगा अब आपको भी डिपैंड करता है अगर आप मोटे नहीं होना चाहते हैं तो आप ऐसे ही खा सकते हैं इसे और जिनको जादा शौक है घी में करने का देसी घी लगाने का या बटर लगाने का तो आप इस पर बटर भी डालके यूज कर सकते हैं मैं बटर नहीं डालती हूं मैं हल कॉंशिस को लेकर बहुत बो रहती हूं यह आपके हैल्दी पराठे रेडी हैं इसे आप खा सकते हैं अब देखिए यह शेप तो होगी छोटे शेप आपको दिखाते हूं भी यह देखिए मैं जो बना रही हूं बच्चे ट्राइंगल शेप में भी पसंद करते हैं बच्चों का मूड़ है ना कि नहीं ममा मैं सरकल से शेप में नहीं लूँगा तो आप इसे जो है इसकी शेप भी चेंज कर सकते हैं हम कैसे यूज करेंगे से इसको हम इतनम लाओ पे कर देए ताकि हमारा तवा भूमाना देखिए यह हो गया आपका ट्राइंगल शेप जैसे ब्रैट पकोड़ा शेप होती है तो बच्चे यह जो है बहुत पसंद करते हैं यह देखिए आपके ट्राइंगल शेप होगे यह बथवे के पराठी यह समझ लीगे जब जब सर्दियां आती हैं यह सर्दियों में ही बथवा आता है आप जानते होंगे तो यह आप खाएंगे इससे आईरन की कमी भी दूर होगी आपके बच्चे में और आप में और यह पोश्टिक पिबहुत होते हैं खाने में हेल्दी पोश्टिक प्रचूर मात्रा में आपको इसका जो आईरन है वो जाएगा आपके अनल मोटे लोग अगर इससे खाएंगे तो उनका आटोमेटिक जो पेट है कि वो कम रहेगा बट मोटे लोगों को जो है घी नहीं यूज करना है इस पराठे में सिर्फ आउली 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 यूज करना है मैं एक आपको चकोर शेव में दिखाती हूँ इसके अड़ शेप है यह आपका ट्राइंगल शेप हो गया यह आपका सरकल शेप हो गया तो बच्चे जो अलग अलग शेप में देते चाहते हैं बच्चे उखाएंगे मैं फिर मेडियम आच करूंगी इसकी ता कि अपराटा अच्छे से हो अगर आपको मेरे पराठे पसंद आएंगा तो आप लाइक और कमेंट्स जरूर करना और सब्सक्राइब करना बिल्कुल न भूलना क्योंकि इससे पहले वीजिए नहीं पूलाएंगे तो आप लाइक और कमेंट्स जरूर करना और जो डिश डाली थी मैंने आप से बोला था क्या आप कमेंट्स करके भी और बैल आइकन को तो बुल्कुल दवाना न भूले कुछ लोग बैल आइकन को नहीं दवाते हैं लेकिन और उसमें नोटिफिकेशन भी आप डाले अपना वीडियो का मुझे नोटिफिकेशन जो है जल्दी मिलेगा इस तरीके से कहां आपने मेरी जो है पसंद करी लाइक करी और बैल आइकन बैल आइकन कुछ लोग भूल जाते हैं नहीं दवाते हैं और तो आप में तो ठीक है देखिए मैं इसके जो है अब वो जिसे वह हो रह है यह ट्राइंगल शेप में हमारा हो गया हम इसे जो है चौकोर शेप में करेंगे तो प्लीज आप लोग हमेशा दियान लखे मुझे सब्सक्राइब करना ना भूले लाइक करना ना भूले बैल आइकन को दवाना ना भूले और मेरी वीडियो को अगर आपको पसंद आई हो ऐसा है अगर आपको सुनने में थोड़ी प्राब्लम हो मेरे अगर आवाज ना रही हो यह पीछे से हमारे यह कुछ प्राब्लम से घर के अंदर परिसनल प्राब्लम से रहती है तो उस वज़े से थोड़ी आवाज में आपको दिक्कत होगी यह हमारे बच्चों के लिए खैवरर पराठे बत्वे के तयार है अब यह देखिए यह स्केर शेफ हो गया यह अपना ट्राइंगल शेफ तो बच्चे इसे बड़े चाव से खाएंगे और बार बार मांगेंगे बच्चे और एक्साइटमेंट होके खाएंगे ममा वाओ क्या पराठे बनाए हैं आपने तो प्लीज आपने बच्चों को खिलाईए और ट्राइ कीजिए यह उनकी हेल्ट के लिए बहुत ही अच्छे होते हैं ठीक है अगर फ्रेंड्स आपको मेरे यह पराठे पसंद आए हो तो मैं फिर आपसे एक बार कहना चाहूंगी कि बेल आइकन को दबाना ना भूलें मुझे जादा जादा लोग सब्सक्राइब करें लाइक करें और कमेंट्स करें ओके फ्रेंड्स बाई